सीरियल झनक की कहानी में फाइनली आदित्य कपूर आ चुके हैं और उन्हें देखकर रिमी मिमी हो गई हैं पूरी तरीके से मेस्मराइज और उन्हें मिलने के लिए है वो बेकरार। लेकिन जिस तरीके का आदित्य कपूर का इतना ज़्यादा टशन दिखाया जा रहा है, लेकिन चेहरे से जहां वो विलन लग रहे हैं वही चीज़ें सामने आने वाली है। फाइनली आज यहाँ पर आप देखेंगे कि बाहर आदित्य कपूर वेट कर रहे होंगे और घर के अंदर यहाँ झनक के बाहर जाने को लेकर तमाशे शुरू हो जाएंगे, जहां पर झनक के लिए ऑलरेडी स्टैंड हमेशा लेते हुए नजर आते हैं अनिरुद्ध। लेकिन अब आज आप सभी देखेंगे कि बाहर फोटो खिंचवाने के लिए लोग मरे जाएंगे, लेकिन यहाँ पर बड़ी माँ जो है अपने यहाँ पर देवर यानी कि अनुज यानी कि अनिरुद्ध और उनके यहाँ पर मम्मी पापा से वो बहसबाजी करती रहेंगी। यानी कि यहाँ पे अनिरुद्ध के बाद अब बड़ो माँ भी जनक का साथ देंगी, लेकिन सब लोग यहाँ पर बहुत कुछ ताने देंगे। लेकिन फाइनली इन तानों से बाहर निकलकर सभी को अवॉइड करके अब झनक बाहर जाने वाली हैं, जहां पर अब आदित्य कपूर के मैनेजर और शूट के मैनेजर जो हैं वो अब झनक को मिलवाएंगे यहाँ पर आदित्य कपूर से। जी हाँ, अनिरुद्ध कहते हैं कि चलो मैं तुम्हें सबसे मिलवा दूंगा। अनिरुद्ध और बाकी सब लोग यहाँ पर आपस में मिलते हैं, जहाँ पर झनक की ब्यूटी की तारीफ करता है आप सभी का ये जो नया विलन आया है इस शो में आदित्य, वो और यहाँ पर कुछ तो गड़बड़ लगती है झनक को यहाँ। लेकिन नेक्स्ट मॉर्निंग यहाँ पर पता चलता है सृष्टि से अर्शी को कि आदित्य कपूर के साथ शूटिंग कर रही है झनक। ये सुनने के बाद वो बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो जाती है, क्योंकि न्यूज़पेपर में इन दोनों का आर्टिकल जो निकला है और ये बात अर्शी को पता चली है तो वो कैसे ना घर पर जाकर बताए। दूसरी तरफ आप सभी देखेंगे झनक यहाँ आदित्य के साथ शूटिंग कर रही होती है, लेकिन उसे ऐसा लगता है कि उसके आसपास अनिरुद्ध है। जी हाँ, अनिरुद्ध को समझ के वो ये शूटिंग कर रही है। दूसरी तरफ अर्शी यहाँ बासु हाउस में आकर बिपाशा और तनुजा को बताएगी कि कितने बड़ा ब्रांड के साथ वो शूट कर रही है। तनुजा जहाँ परेशान होगी, लेकिन तभी बिपाशा एक बड़ी पोल खोलेगी आदित्य कपूर के बारे में कि वो बहुत ज़्यादा कैसनोवा टाइप का है, वो कोई भी लड़की आसानी से नहीं छोड़ता। और वही दिखाया भी जाता है कि शूट के बाद आदित्य कपूर झनक को अपने बेडरूम में बुलाने की बात करता है और झनक ये सुनकर शॉक्ड हो जाती है। इतना ही नहीं, शूट सेट पर उसके करीब आने की भी कोशिश करता है आदित्य, यानी मोलेस्टेशन की कोशिश करेगा वो। और ऐसे में अनिरुद्ध अब झनक को इस पूरे जो है डेंजर जोन से कैसे बाहर निकालेगा और झनक कैसे आदित्य कपूर से निकलेगी बाहर, वो देखना होगा खास।